ज्ञार को लेकर जो विवाद शुरू हुआ वो लगभग लगभग वो पटाच्षेप की ओर है लेकिन ज्ञारकन की पहचान अधिवासियों से है मुलवासियों से है लेहाज़ उनकी आवास उनकी बात भी सुनी जानी चाहिए चुकि उस पहाड़ी पर सिर्फ जैन धर्म का समय नाम से नहीं जाना चाहिए बलकि मरांग बुरू के नाम से वह जाना जाना चाहिए चैनि का कि जमाने से वहां परश्टिश करते आये हैं इस सक्त हमारे साथ मौझूद है अधिवासी समाज के बड़े नेता पुरोसांसद सिंगल अभ्यान के राष्टी अध्यक्षे सालखन मुर्मुजी आकर इस बात का विरोध क्यों है जब एक तौरपर केंद सरकार हो या रासरकार हो इसका पड़ाच्षेप करने की कोशिश कर रही है और वो पड़ाच्षेप लगबग हो भी चुका है तो इस बीच में ये फिर से आवाज उठ रही है ये क्या पहले आवाज उठती तो ज़्यादा रिलेवेंट रहती या अभी अब जब विबाद लगबग समाप्ती के और फिर आवाज उठाने की क्या जबगत है देखिए पारसनात पहाड को हम अदिवासियों के लिए इश्वर का दरज़ा है हम मारंग बुरू के नाम से उसको जानते हैं तो पहले भी इस पर विबाद होते रहे हैं और यहां तक कि अंग्रेजों के जमाने में अंग्रेज और उसने कहा कि पारसनात पहाड पर अदिवासियों का अधिकार है तो हम लोगों का ऐसा मानना है कि पारसनात पहाड पर उस मामले पर राज सरकार और केंदर सरकार बिना आदिवासियों के पक्ष को सुने और समझे कोई भी फैसला करेगा तो निश्चित है आदिवासियो आज उसका बिरोध करेगा तो अभी की हालात में हमारी मांग ये है कि अभी भी पारासनात पहाड के इर्द गित केवल आदिवासी संताल को गाउं है और हम आदिवासी तो पहाड परवत को ही इश्वर मानते हैं सभी तरफ तो वहां हमारा जब इश्वर है हमारा तिर्थ अस पूजास्थान है अमारा पूजास्थान है और वहां के पूजास्थान को हम लोगों ने जूग जाहर का भी नाम दिया है। पूजास्थान है और इसके लिए जो जार्खन सरकार है मन सुरें सरकार उसने जो लिक के सरेंडर कर दिया आदिवासियों को एक परकार से बेच दिया उसके धरम को उसके ईश्वर को तो इसके लिए भी बड़ा अंदोलन सुरू हो रहा है। हैमान सरकार का पुतला दहन भी होगा और दस जन्वरी को बड़ी जनसभा वहाँ होनी है। दस जन्वरी वहला ही कारिकरम जाना चाहिए। इसमें आप लोग कहा कि पूरे देश भर से अधिवासियों का महा जुटान है। चैवासा में मेरी पहले से बड़ी एक सभा है चोकि एक जन्वरी को दुमका में हम लोगों ने सुरू किया है। जन्वरी आदिवासी बिद्रोय करांती का भी गुल्फू का है तो उसका एक सभात तैय था। लेकिन आज मैं अभी पारसनाथ पीटान प्रखंड में जो मधुबन मैदान है वहां अस्थानी नेताओं के साथ मेरी बातचीत मुलाकात होगी। उनसे फोन में बातचीत हो चुकी है ताकि दस तारीक या उसके बाद हम कैसा अंदोलन को चलाएं ताकि फाइट टू फिनिस डू और डाई हमको सफलता हासिल हो। और वैसी कोई स्थिति नहीं बननी चाहिए लेकिन इस मामले को अभी भारत सरकार राज सरकार दोनों को कोगनिजेंस में लेना चाहिए बातचीत सुरू करनी चाहिए हमारे पक्ष को भी समझना चाहिए और इस मामले पर अस्थानिय सरकार जो है हैमन सुरेंजी की सरकार इ हेमन सोरेन सरकार एक तरब कहेंगे हम अधिवासी का बच्चा है हम पर हमला होता है हमारा विरोध होता है लेकिन हेमन सोरेन सरकार ने खुद लिक के कुर्मी को अधिवासी बना वोलता है खुद सरना धरम कोड के मामले को टाल मटो लटका देता है खुद संताली भासा को जार आज बार आप लोग CM बन गए आदिवासी के नाम से तो आदिवासी के लिए इमानदारी से काम करना नहोगा तो मारंग बुरू का मामला लेकिन आग को जलाने जैसा मामला बनता है यह जो आपने भी एक्जामपल भी दिया है कि जिस तरह से आयुध्या में राम मंदिर को ले मुद्धे पर हमको मारंग बुरू नहीं देंगे पूनर बहल नहीं करेंगे तो आदिवासी समाज में तो आकरोस पैदा होगा आग पैदा होगा और अपनी अस्तितों की रक्षा के लिए अपनी पहचान और अपनी हिस्सेदारी की रक्षा के लिए हमको कुछ भी करना दिन उसमें अमिशाह आते हैं और हैमन सरकार को खाड़ फैकने की बात कहते हैं लेकिन जो यहां के कोई इशूज हैं जिसे सरना धर्मकोर्ट का विशह है उस पर उनकी बात नहीं होती है आप यह कहते हैं कि वह दोहजार चोबिस के मद्दे नजर आये हैं लेकिन उनको अधि अधिवासियों के इशू को उन्होंने टच नहीं किया है बिलकुल सही बात है दोहजार चोबिस में पार्लियमेंट का एलेक्शन होना है तो निश्चित है मोदी साहब अमिशा साहब जारकान बंगाल उडिसादी राजों में जहां उसकी सरकार नहीं है वह आदिवासियों कोड का मामला मानेता का तो हमने पहले भी अपने विविन प्रकार से मीडिया के माध्यम से उनके तक पहचान चिठी भी भेजा है अमिशाद साहब को प्रधान मंतरी को कि सरना धरम कोड दो आदिवासि का भोट लो और कूर्मी महतों को अस्री मत बनाओ नहीं तो जो असले तो मुझे लगता है अमिशाद साहब साहब ने कल चैवासा में चुनाओ का जो संक्राइथ किया है यह उनका फ़लप हो गया है बेकार सावित होगा और मेरे इसाब से तो उनको ऐसा करने से भोट भी नहीं मिलेगा अब भोट मांगने का नैतिक अधिकार भी नहीं बनता है पाराशनात के तरब लोटते हैं चुक्कि आपने खुदी कहा कि जारकार में जो आदिवासियों का वोट है वो निनायक है दो साल के अंदर विधान सभार लोकसभा चुनाव होने हैं और संथाल की वहां बहुलता है पाराशनातर उसके आसपास के लाकों में तो अगर हेमन सर अधिवासियों के लिए लड़ता हूं मरता हूं कि राश्पती जी को प्रधान मंतरी जी को कर दो ग्रिए मंतरी जी को मैं समझाने की कोशिज करूंगा अभी थोड़ा समय है आप सरनाधरम कोड भी दिधीक a मारंग भुरू भी दिधीक आप सरकार बनाईए अधिवासियों को जिने दिजे नहीं तो आप की सरकार भी नहीं बनेगी और आदिवासियों के लिए कठिनाई पैदा होगी तो यहां आग जलेगा तो नुकसान सबको होना है तो हम सबके फायदे की बात करें और एक ऐसे रास्ते को चुने ताकि सांती बने रही प्रगती भी हो इस तमाम विश्यों के बीच में आपके नज़र मे तो हम कोई बात प्रस्ताव के रूप में नहीं रखेंगे रास्ता जरू निकलेगा लेकिन अभी पहली बात है हम भारत के अदिवासियों और खासकर संताल अदिवासियों चाहते हैं मारंग बुरू हमको पुनर बहाल किया जाए इस पर बातचित सुरू की जाए जब बात समय शिखर या मारंग बुरू को लेकर जो डिसीजन लिया है वो अदिवासि समाज को एकसेप्ट नहीं है लहाजा इसका परतिकार होगा और दस जनवरी को एक बड़ा महा जुटान पूरे देश भर के अदिवासियों उसे जुटेंगे और वहां कोई प्रस्ताव पारित क जाएगा यहां तक आगामी विधान सभा या लोगसभा चुणाव में इसका इंपक्ट का सवाल है तो निश्ची तोर पर ज्ञारकण में अदिवासियों की मुलवासियों का जो वोट है वो ज्ञारकण में निरनायक साबित होता है अगर वो हट होंगे जाहिर से बात है इ जेद राजितिक जो दवरा है वो फुलाफ हो है ऐसा सालखनबुर मोजी मानते हैं फिलाहल मुझे और मेरे केमरा सही होगी संजय को दीजिए इजासत नमस्कार चार धामों में से एक रामिश्वर धाम सहित तिरुपति बालाजी कन्याकुमारी मदुरै मामिनाक्षी देवी और श्री मलिकारजुन जोतरलिंका जारकण में सबसे कम दर पर सब परिवार दर्शन लाप का आनुपम अमसर संपर्क करें माकामा ख्या धार्मिक रेलियात्र केस्री नर्सिंग हों पहला तल्ला पिसका मोर राची